प्रदान मंत्री नरेंदर मोदी ने चुनाव आयोग की तारीफ आज की मन की बात कारक्रम में उन्होंने कहा कि जिस तरह से चुनाव का आयोजन किया जाता है भारत में उससे देख करके पूरी दुनिया को अश्यर होता है और काफी सफलता पूरवक चुनाव आयोग इसका आ 1950 को हमारे देश में सम्विधान लागु हुआ और उस दिन हमारा देश गणतंत्र बना और कल ही हमने आन बान शान के साथ गणतंत्र दिवस भी बनाया लेकिन मैं आज कुछ और बात करना चाहता हूँ हमारे देश में एक भावती महत्वपुन समस्ता है जो हमारे लोकतंत्र का तो अभिन अंग है ही और हमारे गणतंत्र से भी पुरानी है मैं भारत के चुनाव आयोक के बारे में भात कर रहा हूँ 25 जन्वरी को चुनाव आयोक का स्थापना दिवस था जिससे राष्ट्रिय मतदाता दिवस नेशनल वाटर्स डे के रूप में मनाये जाता है भारत में जिस केल पर चुनाव का आयोजन होता है उसे देखकर दुनिया के लोगों को आश्यरी होता है और हमारा चुनाव आयोक के लिए प्रदानमंति नरेंदर मोदी ने कहीं दो मेहमान हमारे साथ अभी तक कारकरब में जुड़े हुए थे जुड़े हुए थे इसके लावब बीजेपी से अमिताप सिन्ना जी भी हमारे साथ थे एक और खास महमान डॉक्टर जीवियार शास्त्री पॉलिटिकल एनलिस्ट भी अभी जुड़ गए हमारे साथ प्रोफेसर साब आपने सुना कि चुनावायो की तारीफ की प्रदानमंत्री नरेंदर मोधी ने और वहीं दूसरी तरफ हम देखते हैं कि EVM के उपर बातें करके कीचर उचाल करके इसी चुनावायो को बार-बार मजबूर किया जाता है कि वो सामने आये सपश्टी करण द तो एक तरफ प्रदानमंत्री नरेंदर मोधी जहां कह रहे हैं कि देश के हर नागरी को गर्व होना चाहिए है वहां हमने देखा है कि विदेशों में जाकर के भी लोग EVM के उपर हैकिंग को ले करके जब ऐसी बाते करते हैं तो चुनाव आयो के उपर गर्व करने की जग किसी भी डेमोक्रिक कंट्री का एक पालमेंटरी सिस्टम है पालमेंटरी सिस्टम के अंदर प्राम मिनस्टर जोह सिर्फ एक मेंबर आप पालमेंटर है और जहां तक चुनाव प्रक्रिय का सवाल है पूरी स्वतंत्र है एलेक्शन कमिशन और एलेक्शन कमिशन की कोई भी पर पार्टियों प्रितिक्रिया जाहिर कर सकती है लेकिन गौवर्णमेंट प्रितिक्रिया नहीं जाहिर कर सकती है नहीं कर सकती है और करना भी नहीं चाहिए कोई भी इडवेज नहीं देना चाहिए कोई बात्ची तुन के लिए नहीं कहना चाहिए क्योंकि बाद में पांच साल की बाद जाए मोधी जी हो चाहे कोई पर प्राइम मिनिस्टर हो उनको पार्टी की तरफ से अपना चुनाओ लड़ना होता है दुबारा वापस आना होता प्राइम मिनिस्टर का इनका बात नहीं होती वह आप चुनाओ प्रक्रिया का और चुनाओ की उसके बात को पर कोई जनता की मतला है ना जनता अपना बात अपती जनता का बोल रहे है यह इस तरीके से नहीं होना चाहिए बैलट नहीं होना चाहिए मेशिन नहीं होना चाहि तो उनके उपर अपनी आपती है, जनता का अपती है, बागी पार्टियों का अपती है, वो एलक्षन कमिशन अपना जिम्मिदारी निवा है, और उसके लिए गाउन की तरफ आज प्रदार मंथी नरेंडर मोदी ने कही थी, उन्होंने स्वच भारत अभियान का जिक्र किया और किस तरह से, गाउं स्वच भारत अभियान में शामिल हुए और अब मुक्त भी हो गया है, बहुत से गाउं, खुले में शौट से मुक्त कर दिया है, बहुत से गाउंने आंक्रा में ज़रा एक बर फिर से याद दिला दू यहाँ पर आपको, उन्होंने कहा कि कम से कम प सरकारी योजनाय है, जिसका जिक्र आज प्रदार मंत्री नरेंदर मोदी ने मन की बात कारकरम में किया, जिसके चलते हम यह कह रहे हैं कि कहीं न कहीं यह आने वाले इलेक्शन को देखते हुए रखा गया है, क्योंकि हाउजिंग फॉर ओल का भी इसमें जिक्र किया गया, म मताब जी तक हमारी, लेकिन अनिल जी, यही सवाल में आप से भी पूछूँगी, 98% ग्रामीर भारत स्वच्छता कवरेज को पार कर चुका है, यह का प्रदार मंती नरेंदर मोदी न है, अनिल जी, देखें, सरकारें क्लेम करती है, सरकारों का हक है, यह कोई पहली बार नह लेट्स खोलने की, यह बहुत जरूरत है भारत में इस चीज़ की, लेकिन इसकी कितनी कामयाबी हुई है, 98% बहुत बड़ा अंकड़ा है, देश बहुत बड़ा है, बहुत प्राब्लम्स हैं, खासकर आप दिल्ली जैसे आप शेहर में ही देख लीजिए, तो यहां भी कहता हूं, तो सरकार और एड्मिस्टेशन और सिविक बॉडिस, तो कि वो अपना काम में कहीं कहीं कमिया करती हैं, और जन तंतर जब मैं कहता हूं, तो मैं जनता की बात कर रहा हूं, वी एस पीपल आफ इंडिया हमें कुछ और सजग होके जरा और एक्टिव होके इन सकता है कि पूरा हुआ, ग्राउंड डियालेटिस थोड़ी भिंद रहती हैं, और मुझे लगता है कि अब मैं तो नहीं इस चीज़ को कांटेस्ट कर सकता हूं, क्यों उन्होंने कहा 98% सरकारे करती हैं, क्लेम करती हैं, लेकिन योजना है बहुत अच्छी है, इसका क्रेडि मंत्री नरेंद्र मोदी ने ये का है कि अभी 29 जनवरी को सुबह 11 बजे वो जो देश में विद्यार्थी हैं, उनसे चर्चा करेंगे, बोर्ड एक्जाम में भाग लेने वाले जो बच्चे हैं, उनसे चर्चा करेंगे, और परीक्षा पर इस बार चर्चा होगी, फिलाल कि बस इतना है, डीजे जासर, नमस्ते.